रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या है? क्रोध, भय, उत्साह या फिर विस्मय। तो रौद्र का अस्थायी भाव क्रोध है। आपने सुना भी होगा कि बहुत रौद्र रूप में रहता है, तो यानी कि बहुत क्रोधित रहता है। तो रौद्र रस का जो अस्थायी भाव है वो है क्रोध। ऑप्शन नंबर ए सही है। किस छंद का प्रथम व अंतिम शब्द एक सा होता है, यानी कि एक समान होता है? प्रथम और जो अंतिम पद होता है, शब्द होता है, वो एक समान होता है। कुंडलियाँ, रोला, दोहा या फिर सोरठा। तो क्या है? यह है कुंडलियाँ। कुंडलियाँ में प्रथम और अंतिम जो शब्द होता है एक जैसा होता है, इसलिए उसको ऑप्शन नंबर ए सही है। सच्छास्त्र का संधि विच्छेद निम्न में से कौन सा है? सत प्लस शास्त्र, सच प्लस शास्त्र, सच प्लस शास्त्र या फिर सत प्लस शास्त्र। तो इसमें क्या हो जाएगा? सत प्लस शास्त्र, जो कि सच्छास्त्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है। कौटिल्य का विलोम शब्द है मृदुलता, आर्तव, मार्दव या फिर आर्जव। तो कौटिल्य का विलोम शब्द ना तो मृदुलता है, ना तो आर्तव है, ना तो मार्दव है। तो क्या हो जाएगा? आर्जव हो जाएगा कौटिल्य का विलोम शब्द। Option number D will be your right answer. अब पढ़कर क्या होगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया या फिर अकर्मक क्रिया। इसमें कोई प्रेरणा तो मिल नहीं रहा, तो इसलिए प्रेरणार्थक नहीं, कोई संयुक्त क्रिया भी नहीं है इसमें, संयुक्त क्रिया भी नहीं है। क्या पूर्वकालिक क्रिया है, यानी कि ये पूर्व में अब पढ़कर क्या होगा, यानी कि पहले जो पढ़ना था नहीं पढ़े तो अब पढ़कर क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, इसमें पूर्वकालिक क्रिया है। किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ तालु है? ओ, ऐ, ह या फिर छ। तो आपने यदि पढ़ा होगा एदैतो कंठ तालु, इसका पूरा सूत्र होता है। तो ये ऐ जो है इसका जो उच्चारण स्थान है वो है कंठ तालु। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। शुद्ध वाक्य का चयन करना है। माता पिता की शुश्रूषा करनी चाहिए, तूफान आने का संदेह है, अनेक निरपराध दंड के भागी हुए, या फिर इसके एकमात्र दो कारण हैं। ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। सही कौन सा है? सी वाला, अनेक निरपराध दंड के भागी हुए। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? अद्भुत, भयानक, बीभत्स या फिर रौद्र। तो जुगुप्सा किसका है? बीभत्स रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन नंबर सी सही है, करेक्ट है। निकलंक का सही संधि शब्द है निष्कलंक, निष्कलंक, निष्कलक, निष्कालक या फिर निष्कलंक। तो क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। निष्कलंक का जो सही संधि शब्द होगा होगा निष्कलंक। इसमें संधि कौन सी है? इसमें है विसर्ग संधि। कौन सी संधि है? विसर्ग संधि है। आपको ये ध्यान रखना है।
पीढ़ी दर पीढ़ी आने वाला, इसके लिए समुचित शब्द क्या है? क्रमागत, अन्वयागत, परागत या फिर तथागत। तो पीढ़ी दर पीढ़ी जो पीढ़ियों से चली जाती है उसे क्या बोलते हैं? अन्वयागत बोलते हैं। क्रमागत नहीं बोलते, क्रमागत बोलेंगे जो क्रम से आता है, लेकिन जो आए पीढ़ी दर पीढ़ी उसे बोलेंगे अन्वयागत। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। पवन का संधि विच्छेद कौन सा है? पौधन अन, पोधन अन या फिर पौधन न या फिर पाधन अवन। तो पवन का जो सही संधि विच्छेद है वो हो जाएगा पोधन अन पवन। Option number. देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को रहना चाहिए, क्या रहना चाहिए? उद्धृत, प्रबुद्ध, संबंध या फिर उद्यत। तो देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को उद्यत रहना चाहिए और यही शब्द यहाँ पर आएगा जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। अरविंद शब्द का पर्यायवाची बताना है। कल्प वृक्ष, केवड़ा, कमल या फिर गुलाब। तो जो अरविंद शब्द का पर्यायवाची है वो हो जाएगा कमल, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है और सी बिल्कुल सही आंसर है। निर्धन में कौन सी संधि है? अयादि संधि, यण संधि, व्यंजन संधि या फिर विसर्ग संधि। तो निर्धन में विसर्ग संधि है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। देशांतर में कौन सा समास है? कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्विगु या फिर द्वंद्व। तो देशांतर में बहुव्रीहि समास है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी, निम्न पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, श्लेष, रूपक या फिर उपमा। तो अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी में रूपक अलंकार है, ऑप्शन नंबर सी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? इष्टिका, कुपुत्र, अमी या फिर उलूक। तो इसमें जो तद्भव शब्द है वो है अमी, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है।